क्या आपको भी Option buying में प्रॉफिट नहीं होता है? Option buying आप जब भी करने जाते हो तो आपके प्रीमियम कम हो जाते हैं। साइडवेज मार्केट अगर हो जाता है तो आपके प्रीमियम कम हो जाता है, जिससे Option buying में लॉस होता है। क्या आपके मन में तक यही सब चलता है यार Option buying में कोई प्रॉफिट नहीं कर सकता, Option buying में तो हमेशा लॉस ही होता है, ऑप्शन बायर्स हमेशा लॉस करते हैं, ऑप्शन सेलर्स हमेशा प्रॉफिट में रहते हैं। तो इस वीडियो को लास्ट तक देखना। आज मैं बताऊंगा आप लोगों को कि आप Option buying में भी कैसे थीटा डीके से आपको बेनिफिट हो सकता है। जी हाँ, क्या बोला मैंने, Option buying में भी आपको थीटा डीके का भी फायदा मिल सकता है। मतलब अब आपको Option buying करते समय कोई थीटा डीके से डरने की जरूरत नहीं है, ना ही आपको ये सोचने की जरूरत है कि मार्केट साइडवेज हो जाएगा तो मेरा जो प्रीमियम है कम हो जाता है। ये सब प्रॉब्लम जो भी है आपके दूर हो जाएंगे। आज मैं Option buying की स्ट्रेटजी बताने वाला हूँ जिसमें आपको थीटा डीके से भी बेनिफिट होगा। Option buying भी आप करेंगे उसका भी बेनिफिट होगा और साथ ही साथ अगर थीटा डीके होता है तो उससे भी आपको बेनिफिट होगा। कैसे होगा वो आपको इस वीडियो में पता चलेगा। तो इस वीडियो को लास्ट तक देखना, क्योंकि स्किप मत करना, क्योंकि काफ़ी इंपॉर्टेंट मैं स्ट्रेटजी बता रहा हूँ आज आपको, वो भी Option buying की, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा लोग मेरे से Option buying के रिलेटेड क्वेश्चन करते थे कि सर Option buying पे भी कुछ वीडियो बनाइए। तो मैं इस आज आपको Option buying की स्ट्रेटजी बताने वाला हूँ जिसमें आपको थीटा डीके से कोई लॉस नहीं होगा, बल्कि उल्टा थीटा डीके अगर होता भी है तो आपको उससे प्रॉफिट ही मिलेगा। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं बिना लेट किए हुए। सब कुछ टोटली प्रैक्टिकली होगा, मैं सब कुछ ऑप्शन चैनल बताने वाला हूँ। तो देखिए, सब जब भी हम बात करते हैं Option buying की ना, तो देखिए Option buying में हमें सबसे पहले ध्यान रखना है किसका, स्ट्राइक प्राइस का। किसका रखना है, स्ट्राइक प्राइस का, कि कौन सा स्ट्राइक प्राइस हम बाई करें। ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, तो ध्यान रखिए। स्ट्राइक प्राइस आप कभी भी चूज करिए, कौन सा चूज करिए, जिसकी इंट्रेंसिक वैल्यू, आईबी मतलब इंट्रेंसिक वैल्यू ज़्यादा हो, इंप्लाइड वॉलेटिलिटी की मैं बात नहीं कर रहा हूँ, इंट्रेंसिक वैल्यू ज़्यादा हो और टाइम की वैल्यू कम हो, ठीक है। अब वो क्या होता है मैं आपको बताता हूँ। देखिए, ये जितने भी आपको ओटीएम दिख रहे हैं, एटीएम से लेकर के ओटीएम तक, ये सब जो भी दिख रहे हैं ना, इसमें कोई भी इंट्रेंसिक वैल्यू नहीं होती है, इसमें टोटल जो होती है वो टाइम वैल्यू होती है, ठीक है। ये क्या है, ये टोटल टाइम की वैल्यू है। अब ये क्या मतलब हो गया, मतलब समझिए मार्केट अगर 34,600 जहाँ पर चल रहा है वहीं पर अगर 21 जुलाई, 21 जुलाई की एक्सपायरी है, 21 जुलाई को यहीं पर एक्सपायर हो जाता है ना, तो ये जितने भी प्रीमियम है ये सब हो जाएंगे आपके जीरो। इधर के भी जितने प्रीमियम है ये सब हो जाएंगे जीरो। जीरो कौन सा होगा, जीरो वही होगा गाइस जो ओटीएम का होगा, मतलब जिसमें केवल केवल टाइम की वैल्यू होगी।
क्योंकि टाइम की वैल्यू ही तो है, वो 21 जुलाई तक वेट करने का ही इसका वैल्यू है, समझ गए। 21 जुलाई जैसे ही आएगा मार्केट मान लो यहाँ पर यहीं पर एक्सपायर हो जाता है, तो ये जितने भी प्रीमियम है सब का सब जीरो हो जाएंगे और ये भी जीरो हो जाएगा, ठीक है। बट ये समझ जाओ इंट्रेंसिक वैल्यू किस में होती है, इंट्रेंसिक वैल्यू आपकी इन द मनी वाले स्ट्राइक प्राइस में होती है। इन द मनी वाले में ये सब जितने भी इन द मनी वाले स्ट्राइक प्राइस है, कॉल और पुट दोनों में होता है इंट्रेंसिक वैल्यू। इंट्रेंसिक वैल्यू कभी जीरो नहीं होता है। ये जो प्रीमियम है ना इसका, इसमें इंट्रेंसिक वैल्यू भी है कुछ और कुछ टाइम की वैल्यू भी है, ठीक है। इन दोनों को मिला करके इन द मनी का स्ट्राइक प्राइस का प्रीमियम होता है। लेकिन ये समझिए टाइम वैल्यू तो एक्सपायरी के दिन जीरो हो जाएगा, उस टाइम वैल्यू में ही थीटा डीके होता है। जो आप लोग बोलते हो ना कि यार मैंने Option buying किया उसके प्रीमियम ऑटोमेटिकली कम हो गए, मेरे डायरेक्शन में गया trade बट फिर भी कम हो गए, तो ऐसा क्यों होता है उसके बारे में भी हम समझते हैं। और मैं स्ट्रेटजी को काफ़ी डीप में डिटेल में समझाऊंगा ताकि आप लोगों को, बहुत सारे लोग मेरे इस पर मैसेज करते हैं सर हम मैं Option buying इतने दिनों से कर रहा था, मुझे लॉस हो जा रहा था, लॉस हुआ। देखो Option buying को आप डायरेक्टली बदनाम नहीं कर सकते हैं, मैं कभी नहीं बोलता हूँ कि Option buying में हमेशा लॉस होता है, ठीक है, ऐसा बिल्कुल नहीं है। आपको प्रॉपर चीज़ें पता नहीं है, आपका व्यू गलत होगा तो आपको लॉस हंड्रेड परसेंट होगा, चाहे Option buying करो फिर सेलिंग करो, बट थीटा डीके की वजह से आपको कभी भी Option buying में लॉस नहीं होगा इस वीडियो को लास्ट तक देखने के बाद। अब एग्जाम्पल के लिए मान लीजिए कि जो अपना व्यू है वो है बुलिश का, किसका व्यू है? बुलिश का। अपना जो व्यू है वो है बुलिश, मतलब मार्केट अप जाएगा तो अप जाएगा तो हम क्या करते हैं, हम कॉल को बाई करते हैं। तो हम कॉल कौन सा बाई कर लें, एटीएम बाई कर लें? बिल्कुल नहीं। ओटीएम बाई कर लें? बिल्कुल नहीं। सस्ते स्ट्राइक प्राइस आपको बिल्कुल बाई नहीं करना गाइस, ये देखने में सस्ता है, ये आपको महंगे पड़ जाएंगे, ठीक है। और ये सस्ते स्ट्राइक प्राइस से भी कहीं ना कहीं आप लोग बोलते हो यार कि पैसा डबल हो गया, मान लो कि पचास रुपये वाला आपने प्रीमियम बाई किया सौ रुपये हो गया तो पैसा डबल हो गया। गाइस ओवरऑल आपको फिफ्टी पॉइंट का ही गेन हुआ, ये बताओ मुझे, पचास रुपये का प्रीमियम सौ रुपये हो गया तो ओवरऑल आपको फिफ्टी पॉइंट का ही गेन हो गया। लोग बोलते हैं इस तरह से बोले हैं कि यार आपका पैसा डबल हो गया, लेकिन इसमें इतना ज़्यादा रिस्क भी होता है, आपका पैसा आधा भी हो सकता है, पचास रुपये का प्रीमियम बीस रुपये पाँच रुपये पर भी आ सकता है। तो इस तरह से लॉटरी ना करिए, प्रॉपर काम, प्रॉपर माइंडसेट के साथ काम करिए। आप पचास रुपये का प्रीमियम सौ रुपये हो गया, मतलब आपको ओवरऑल तो पचास रुपये का ही प्रॉफिट हुआ, पचास पॉइंट का प्रॉफिट हुआ, उससे ज़्यादा कहीं ना कहीं आपको इन द मनी बेनिफिट होता है, ठीक है। तो बेसिकली हमें बाई करना है जो इन द मनी बाई करना है। हालांकि देखिए आज है संडे, तो ये सब जो है ना ये फ्राइडे का चार्ट दिख रहा है आपको। जब मार्केट खुलेगा ना, जब मतलब मार्केट मंडे को ओपन होगा तो ये सब के प्रीमियम ऑटोमेटिकली कम हो जाएगा, बिकॉज फ्राइडे का बाद सैटरडे संडे का डीके इनका प्रीमियम ऑटोमेटिकली कम कर देगा, ठीक है। तो आज संडे तो इसलिए प्रीमियम थोड़े से आपको ज़्यादा दिख रहे हैं, बट अपने कोई दिक्कत नहीं है। अपने को देखिए बाइंग कभी भी करेंगे आप इन द मनी बाइंग करेंगे। जैसे मान लीजिए हमारा व्यू है बुलिश का, तो हम बाई कर लेते हैं थर्टी फोर थाउजेंड का एग्जाम्पल के लिए। आज ये भले आठ सौ रुपये का दिख रहा है, लेकिन जब आप बाई करने जाओगे ना तो ये तकरीबन मंडे को अप्रोक्स छः सौ के करीब या सात साढ़े छः सौ या साढ़े छः सौ के करीब दिखेगा आपको, ठीक है। बट अपने को उससे दिक्कत नहीं है, अपने को जो बाई करना है ना वो बाई करना है, सिंपल से समझिए इन द मनी का बाई करना है। आप ये बाई कर सकते हैं, ये बाई कर सकते हैं, लेकिन बाई जो करना है वो इन द मनी ही करना है, ठीक है। मान लीजिए कि मैं एक राउंड फिगर लेके चलता हूँ थर्टी फोर थाउजेंड को, आपने थर्टी फोर थाउजेंड को बाई कर लिया। अब देखिए इसका प्रीमियम आठ सौ पैंतीस रुपये है, लेकिन ये कैसे है पता है, इसकी इंट्रिंसिक वैल्यू, इसकी टाइम वैल्यू आपको पता होनी चाहिए। तो ये थर्टी फोर थाउजेंड का है, तो इसमें आप माइनस कर दीजिए क्योंकि ये स्पॉट का प्राइस है, ठीक है। इसमें थर्टी फोर थाउजेंड आप माइनस कर दीजिए। ये किसका मैं बता रहा हूँ, ये आईबी के लिए बता रहा हूँ। तो इसका जो एक्चुअल प्राइस है ना वो इतना है, मतलब ये सिक्स एट टू रुपीज़ ये है इसकी आईवी, ये इसकी आईबी है और प्लस टाइम वैल्यू मिला करके इतना बना हुआ है। अगर आप लोग को थोड़ा सा भी कन्फ्यूजन हो रहा होगा इंट्रिंसिक वैल्यू टाइम वैल्यू में, तो हमने एक ऑलरेडी वीडियो बना रखा है, ये वाला देख सकते हैं, intrinsic value and time value, आप सर्च कर लेना intrinsic value by being trader, तो आपको सिंपली दिख जाएगा, एकदम ईजी है, एकदम प्रैक्टिकली हमने बता रखा है, ठीक है। मैं ये मान के चल रहा हूँ कि आप लोग को intrinsic value and time value पता है तब मैं आपको बता रहा हूँ, अगर नहीं पता है तो पहले intrinsic value and time value को देख लीजिए, उसके बाद इस वीडियो को देखेंगे तो आपको अच्छे समझ में आ जाएगा। तो इसमें तो six eighty two rupees intrinsic value हो गया, मतलब क्या हुआ कि ये अगर मान लीजिए कि मार्केट जहाँ पर चला चौंतीस हज़ार छः सौ अस्सी के आसपास चलना ना, मार्केट यहीं पर एक्सपायर हो जाता है, तो ये आठ सौ पैंतीस का प्रीमियम तो जीरो नहीं होगा, बट ये सारे प्रीमियम यहाँ पर जीरो हो जाएंगे क्योंकि एक्सपायर यहीं पर हो गया। बट ये आठ सौ पैंतीस का जो प्रीमियम है उसकी इंट्रिंसिक वैल्यू मतलब होती है देखो ओरिजिनल वैल्यू, और टाइम वैल्यू में ही डिके होता है। तो इसके अलावा जितना भी वैल्यू है वो है हमारा टाइम वैल्यू। अब टाइम वैल्यू कितना है उसके लिए मैं कैलकुलेट कर लेता हूँ आपके सामने। सिंपली आप एट थ्री फाइव में एट थ्री फाइव में सिक्स एट टू माइनस कर दीजिए, मतलब वन फिफ्टी थ्री रुपीज़ का इसमें क्या है, इसमें आपका टाइम वैल्यू है, ठीक है, इसमें आपका टाइम वैल्यू है वन फाइव थ्री इसकी टाइम वैल्यू है, ठीक है। अब हमारा व्यू देखिए, हमारा व्यू बुलिश है। अब अगर आप ऐसे बाई करेंगे, लोग बोलते हैं कि इन द मनी बाय करो, अगर आप ऐसे बाई कैसे भी करेंगे, नेकेड बाई करिए या फिर, अ, मतलब आप ओ टी एम बाई करिए, ए टी एम बाई करिए, even in the money buy करिए, थीटा देखिए एक ऐसी बीमारी है ऑप्शन में जो होगा ही होगा, हर एक स्ट्राइक प्राइस में होगा, लेकिन हमें इसको अपने फेवर में लेना है। अब एक बात समझिए आप सिंपल सा शब्दों में, देखिए ये जो वन फिफ्टी थ्री रुपीज़ है ना, इसको भी जीरो होने में एक्सपायरी का वक्त लगेगा, ठीक है, क्योंकि वन फिफ्टी थ्री रुपये ही कम होगा, ओवरऑल इसका प्रीमियम इतना बचेगा क्योंकि इंट्रिंसिक वैल्यू बचेगी ही बचेगा, मार्केट एक्सपायरी हो जाएगा ना तो इंट्रिंसिक वैल्यू उसकी बचती है। तो हमें कैसे इसको कवर करना है, आप समझिए मेरी बात।
अब अगर आप ऐसे बाय करेंगे नेकेड, अगर आप डायरेक्टली ऑप्शन बाय कर लेते हैं, कॉल बाय कर लेते हैं, मार्केट अगर साइडवेज होता है, मार्केट में थीटा डीके होता है ना, तो आपको कुछ ना कुछ लॉस होगा। मतलब जो 835 का अगर प्रीमियम बाय कर रहे हैं, हालांकि ये देखो प्रीमियम आज कुछ ज़्यादा दिख रहा है, बट मंडे को इतना प्रीमियम नहीं दिखेगा, आप देख लेना, तो अपने कुछ से कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। तो मार्केट का साइडवेज हो, हो जाता है तो 835 का हो सकता है प्रीमियम आपको 800 रुपये का दिखे या फिर 820 का दिखे, 810 का दिखे, मतलब कुछ ना कुछ थीटा डीके होगा अगर आपको मार्केट साइडवेज होता है तब की मैं बात कर रहा हूँ। अब इसको कैसे बचना है, अब मेरी बात समझिए। आप कॉल बाई भी करिए, आप कॉल को कर लीजिए बाई, ठीक है, उसके साथ करिए पुट को सेल करिए। अब बोलेंगे ये कौन सी स्ट्रेटजी है, ऑप्शन सेलिंग में तो ज़्यादा मार्जिन लगता है, मैं option buying इसीलिए करता हूँ कि मेरा मार्जिन कम लगे। तो रुकिए, अभी मैं आपको सब डिटेल में प्रैक्टिकल बता दूँ, मार्जिन में ज़्यादा नहीं लगेगा। कॉल बाई करिए क्योंकि आपका बुलिश भी होगा, साथ ही साथ आप पुट सेल भी करिए, ठीक है। अब मेरी बात समझिए, अब आपने कॉल बाई कर लिया, एग्जाम्पल के मान लीजिए कि मैं सीधा समझ लेता हूँ कि आपने ये वन लॉट का जो प्रीमियम है ये 835 का कॉल बाई कर लिया, सीधा समझिए C E by at the rate eight three five, ठीक है, इस पर आपने बाई कर लिया। अब आप पुट सेल भी करिए, पुट सेल कौन सा करिए, आप पुट सेल करिए एटीएम का, ये आपका एटीएम है ना, एटीएम का पुट सेल करिए। अब आप पी सेल कर दिए एटीएम का तीन सौ पाँच रुपये का, ठीक है, तीन सौ पाँच रुपये का आपने सेल कर दिया। अब देखिए मार्केट साइड होता है ना, तो इसमें ये जो आपने कॉल बाई किया है इसकी जो टाइम वैल्यू है वो वन फिफ्टी थ्री रुपीज ही है, ओनली और ओनली टाइम वैल्यू वन फिफ्टी थ्री रुपीज है, और इसमें उसका डबल टाइम वैल्यू है। क्या है इसमें, इसका डबल टाइम वैल्यू है, ये पूरा टोटल टाइम की वैल्यू ही है। तो थीटा डीके गाइस ऐसा नहीं होगा कि आपका केवल ये चौंतीस हज़ार के कॉल वाले में थीटा डीके हो जाएगा और इसमें नहीं होगा। थीटा डीके अगर होगा तो दोनों में होगा। अब मेरी बात समझिए, अगर मार्केट ऊपर की तरफ जाता है आपके व्यू के हिसाब से बुलिश, कॉल बाई वाले में भी प्रॉफिट होगा, पुट सेल वाले में भी प्रॉफिट होगा, दोनों में प्रॉफिट में कोई संदेश नहीं है, कोई संदेह नहीं है आपको, व्यू में कोई चेंजेस नहीं है, दोनों सेम है। अब मैं एग्जाम मान के चलता हूँ कि थीटा डीके होता है, मार्केट एकदम ऐसे ऐसे साइड में चलता रहता है, साइड में चलता रहता है, साइड में चलता रहता है। वन फिफ्टी थ्री रुपीज है हमारे इन द मनी वाले में टाइम की वैल्यू, और ठीक उसका डबल कहीं ना कहीं है हमारा जो हमने सेल किया रहेगा एटीएम में टाइम वैल्यू। तो देखो थीटा डीके होगा ना गाइस, तो कॉल बाई वाले में भी होगा, पुट सेल वाले में भी होगा, लेकिन ज़्यादा किस में होगा, ज़्यादा किस में होगा, ज़्यादा होगा आपका सेलिंग वाले में।
ठीक है, क्योंकि तीन सौ पाँच रुपये वाला प्रीमियम है, इसको भी मान लो कि 21 तारीख को, अभी आज कितनी तारीख है, अभी 17 तारीख है, 18 से तारीख को मान लो मार्केट खुलेगा, इसको भी चार दिनों में जीरो होना है और इसको भी चार दिनों में जीरो होना है। एक सौ तिरपन रुपये ध्यान रखना, ये आठ सौ पैंतीस पे जीरो नहीं होगा, ये बच जाएगा, छः सौ बयासी रुपये बच जाएगा। अगर मार्केट यहीं पे एक्सपायर भी हो जाता है ना तो सिक्स एट्टी टू रुपीज़ बच जाएंगे, आपको पूरा जीरो नहीं होगा। लेकिन ये तो जीरो हो जाएगा ना, तीन सौ पाँच रुपये ये लो तो पूरा जीरो हो जाएगा, समझ रहे हैं आप, क्योंकि ये एटीएम का है। तो फास्टली जो थीटा डीके होगा वो आपका पुट सेलिंग वाले में होगा, theta decay theta decay put selling वाले में हो गया। तो कहीं ना कहीं जितना ज़्यादा आपका कॉल बाई वाले में थीटा डीके होगा, उससे कहीं ना कहीं ज़्यादा आपको पुट सेल वाले में डीके मिल जाएगा। तो अगर आपको डीके भी होता है तो आप ओवरऑल थीटा डीके से आपको कोई डरने वाली बात नहीं है, आप प्लस में रहोगे। अब आप बोलोगे कि सर मैं मार्जिन कम होने की वजह से ही तो Option buying करता हूँ, तो आप बता रहे हो सेल कर दो तो मार्जिन तो ज़्यादा लगेगा। हाँ जी, ऐसे मार्जिन आपका ज़्यादा लगेगा, तो ऐसे मत करिए आप। इसको अगर मान लीजिए सेल कर रहे हैं ना तो आप हेजिंग कर लीजिए, काफ़ी दूर वाला सस्ता स्ट्राइक प्राइस ध्यान रखिए। अगर इंट्राडे में आप काम कर रहे हैं, अगर आप इंट्राडे में आप काम कर रहे हैं तो काफ़ी दूर का सस्ता स्ट्राइक प्राइस पुट में बाई कर लीजिए। अगर आप अगर आपने पुट सेल करके रखा है तो पुट में बाई कर लीजिए, ताकि आपका मार्जिन जो है कम लगे। केवल और केवल मैं इंट्राडे के लिए बात कर रहा हूँ। और अपने स्टॉप लॉस को चार्ट वाइज अच्छे से फॉलो करिए, जहाँ पर आपको अपना लॉस एग्जिट करना है वहाँ पर अपना लॉस आप काट सकते हैं। ऐसे मार्जिन कितना लगेगा मैं आपको दिखा देता हूँ कितना मार्जिन लगेगा आपका। तो मैं चलता हूँ, देखो चौंतीस हज़ार का कॉल बाई कर लेता हूँ एक लॉट, और साथ ही साथ एक मैं ये तीन चौंतीस हज़ार सात सौ का जो है पुट उसको सेल करता हूँ वन लॉट में, एग्जाम्पल मैं बता रहा हूँ। और एक दूर का जो स्ट्राइक प्राइस है ना बीस रुपये वाला थर्टी थ्री थाउजेंड का, उसको मैं कर लेता हूँ बाई। देखो एकदम प्रैक्टिकली ये इंटरडे के लिए मैं बता रहा हूँ अभी, और मैं अभी बता दूंगा आपको पोजिशनल के लिए भी, तो आप पूरा वीडियो को लास्ट तक देखिए। देखो मार्जिन कितना लग रहा है वो आपको मैं दिखाना चाहूँगा आपको। तो देखिए हमने काफ़ी ज़्यादा दूर हेज किया है, तो मार्जिन अप्रॉक्स आपके एट्टी थाउजेंड के आसपास लगेंगे, ठीक है, एट्टी थाउजेंड के आसपास आपके मार्जिन लगेंगे। अगर वहीं मैं थोड़ा सा पास हेज करूं, क्योंकि देखिए पास अगर मैं हेज करूंगा ना तो मार्जिन मेरा काफ़ी कम लगेगा। जैसे मान लीजिए कि आठ सौ रुपये का मैंने बाई कर लिया और एटीएम का मैंने यहाँ पर पुट एक सेल कर दिया, और साथ ही साथ एक मान लीजिए हमने दूर का थोड़ा सा, ज़्यादा दूर का नहीं बट थोड़ा सा दूर का हमने बाई कर लिया पुट को। पुट सेलिंग भी किया, पुट बाइंग इसलिए किया हमने और दूर का सस्ते स्ट्राइक प्राइस को, ताकि मेरा जो मार्जिन है वो कम लगे। तो देख सकते हैं मार्जिन सिक्सटी फोर थाउजेंड के अप्रॉक्स लग रहा है, ठीक है।
तो कहीं ना कहीं इस तरह से आप मिक्सअप करके चलेंगे तो आपका मार्जिन उतना ज़्यादा तो नहीं लगेगा और ना ही उतना कम लगेगा। एक आप मीडियम मार्जिन में, मीडियम कैपिटल में काम कर सकते हो, क्योंकि देखो नेकेड अगर आप Option buying कर रहे हो तो एक चीज़ समझ में आ जाओगे, थीटा डीके रोकने का कोई तरीका नहीं है। थीटा डीके का आप रोक नहीं सकते हो, लेकिन थीटा डीके का एडवांटेज उठा सकते हो। थीटा डीके तो होगा ही होगा, तो थीटा डीके को आपको कैसे अपने फेवर में करना है ये तरीका आप फॉलो कर सकते हो। और इसका प्रैक्टिकली एग्जांपल अगर आप लोगों को लग रहा होगा कि यार मैं क्या बता रहा हूँ, तो इसका प्रैक्टिकली एग्जांपल हमारे चैनल पर आपको मिलेगा। मैंने काफ़ी लाइव trade किए हैं इसी तरह के, जो मैं आपको बता रहा हूँ, ऐसा नहीं है कि मैंने मन में आया मैंने आपको बता दिया, ठीक है। क्योंकि मैं जब तक कोई चीज़ को करता नहीं हूँ खुद से, उसका रिजल्ट नहीं देखता हूँ, तब तक मैं आपको किसी को बताता नहीं हूँ। तो इधर के आसपास हमने देखो ये जो जितने भी स्टार्टिंग के पाँच सात trade है ना, सब में मैंने ऑप्शन सेलिंग और Option buying दोनों किया। जैसे आप देख सकते हो option selling option buying, option selling option buying, option buying option selling, option selling live trading, ये जितने भी है ना ऑप्शन सेलिंग Option buying दोनों हमने किए। जो मैंने आपको बताया वैसे ही किया है। बेसिकली इससे क्या होता है, इस तरह से तरीका आप अपनाओगे ना तो आपका जो थीटा डीके है वो आपके फेवर में आएगा। इस तरह से आप लेकर चलोगे तो आपको थीटा डीके से लॉस नहीं होगा, ठीक है। अब मेरी एक बात और समझ लो, अगर आपके पास थोड़ा सा कैपिटल और है तो आप क्या करिए, जैसे आपने सी बाई किया है एक लॉट में, दो लॉट में, चार लॉट में, तो उससे ज़्यादा पुट, पुट सेल करिए। मतलब एग्जाम्पल के लिए अगर मान लीजिए आपने सी बाई कर लिया चार लॉट में, ठीक है, चार लॉट में बाई कर लिया, तो आपके पास ये कोशिश करिए कि चार लॉट की जगह आपको बाई करना है तो आप इसको तीन लॉट में ही बाई करिए, तीन लॉट में बाई करिए और पुट जो है उसको सेल करिए, चार लॉट में सेल करिए या पाँच लॉट में सेल करिए, विथ हेजिंग। विथ हेजिंग करिएंगे तो मार्जिन आपका कम लगेगा, ठीक है। क्योंकि जितना ज़्यादा आप सेलिंग वाले पर ध्यान दोगे ना, उतना ही ज़्यादा आपके थीटा डी के फेवर में होगा। अगर होता है तो आपको प्रॉफिट ही देकर जाएगा, ठीक है। तो आप ऐसे भी कर सकते हैं, या फिर अगर अप्रोक्स इक्वल भी करेंगे तो कोई उतनी प्रॉब्लम नहीं है आपको। हाँ, थीटा डीके से लॉस तो नहीं होगा। Option buying भी अगर आप करो, थीटा डीके भी हो रहा है तो ये मान के चल सकते हैं, अगर आप एक लॉट में आप कॉल बाई कर लिया, एक लॉट में पुट सेल कर लिया विथ हेजिंग, तो आपको लॉस तो नहीं होगा थीटा डीके से। जितना भी थीटा डीके आपको बाइंग वाले में होगा उतना अप्रोक्स आपको पुट सेलिंग वाले में मिल जाएगा। बट सबसे बेस्ट कंडीशन क्या रहेगा कि जितना आप बाई करो ना उससे ज़्यादा सेल कर सको तो वो सबसे बेस्ट है, ठीक है, वो सबसे बेस्ट है। जैसे मान लो कि आपने तीन लॉट में बाई करना चाहा तो वहीं पर पाँच लॉट में पुट सेल कर दो, छः लॉट में पुट सेल कर दो, थोड़ा सा पास ही हेज करके सेल करो, लेकिन कर दो। वैसे मैं एक एग्जांपल लेके चल देता हूँ कॉल की तरफ, ठीक है। अभी हमने कॉल का बताया, अब मैं पुट का बताता हूँ। मान लीजिए कि आपका व्यू है वो है डाउन का, बेयरिश, ठीक है, बेयरिश व्यू है तो हम पुट बाई करेंगे। तो पुट हम कौन सा बाई करेंगे, पुट वही बाई करेंगे जो इन द मनी का होगा, जिसमें टाइम की वैल्यू कम मिलेगी, जिसकी इंट्रिंसिक वैल्यू ज़्यादा होगी। तो मान लो कि मैं जैसे मेरा डाउन साइड का व्यू है तो हम क्या करेंगे, हम बाई कर लेंगे। मान लो एक एग्जांपल में लेके चल रहे हैं, देखो अभी मार्केट लाइव कंडीशन में नहीं है, ठीक है, तो किसी किसी के प्रीमियम आपको ज़्यादा कम देखने को मिल सकते हैं, बट ऐसा बिल्कुल नहीं है। आप जब मार्केट ओपन होगा ना तो ये प्रीमियम आपको काफ़ी कम मिलेंगे। और इन द मनी वाले में ना, अभी तो जैसे आपने देखा कॉल वाले में काफ़ी ज़्यादा थीटा की वैल्यू मिल रही थी, बट जब मार्केट ओपन होगा मंडे को तो थीटा की वैल्यू काफ़ी कम मिलेगी। तो मान सकते हैं कि हम, हम मान लो कि इसको ही बाई कर लेते हैं, इन द मनी में पुट हमको इसको बाई करना है। तो ये समझो, ये जो बाई करेंगे आप तो इसमें क्या लग रहा है आपको, ये पाँच सौ पचासी रुपये कैसे हो गया है? पाँच सौ पचास रुपये में आई वी है प्लस टाइम की वैल्यू, तो इसमें कैसा होगा? अब इसमें इसका जो फार्मूला होता है वो होता है strike price minus spot price. ये स्पॉट प्राइस है तो इसमें से इसका माइनस कर दो, आपको पता चल जाएगा कितना इसमें इंटेंसिव वैल्यू, कितना टाइम वैल्यू है। तो सिंपली हम कैलकुलेट कर लेते हैं, thirty five two hundred minus thirty four six eight two, पाँच सौ अट्ठारह रुपये इसकी इंट्रेंसिक वैल्यू है, ठीक है। अब इसकी जो पूरी प्रीमियम है वो पाँच सौ पचासी रुपये है, तो पाँच सौ अट्ठारह रुपये इसकी इंट्रेंसिक वैल्यू है, और बाकी का जो इसके एक्स्ट्रा है ना वो है टाइम वैल्यू। तो कितना होगा टाइम वैल्यू, अब जोड़ लो, five eight five minus five one eight, approx sixty seven rupees. जो सिक्सटी सेवन रुपीज़ है वो इसका टाइम की वैल्यू। तो इसमें काफ़ी कम आपको टाइम की वैल्यू देखने को मिला, वैसा ही आपको कॉल में भी देखने को मिलेगा जब मार्केट ओपन होगा तो, क्योंकि देखो ये फ्राइडे का ऑप्शन चेन है, आप कभी भी ओपन करके देख लेना, इन द मनी में सौ के अंदर का ही आपको टाइम वैल्यू मिलेगा और एटीएम पर काफ़ी ज़्यादा आपको मिल जाएगा, ठीक है। और ये समझो जैसे जैसे दिन बीतता जाएगा ना, जैसे जैसे मान लो कि एक्सपायरी के पास चले जाओगे, वैसे वैसे एटीएम में सॉरी इन द मनी में ना और अभी आपको टाइम की वैल्यू कम देखने को मिलेगी। अभी पचास सत्तर रुपये दिख रहा है ना, और जैसे जैसे आप एक्सपायरी के दिन जाओगे, मान लो कि आप चले गए वेडनेसडे को, तो ये जो साठ सत्तर का वो बीस तीस का आपको दिखेगा टाइम की वैल्यू, और एटीएम पे तकरीबन सौ दो सौ के तकरीबन दिखेगा। तो कहीं ना कहीं आपको अपने फेवर में टाइम की थीटा डीके को लेना है। अब ये समझो, इसमें अगर मार्केट यहीं पर एक्सपायर हो जाता है, कहाँ पर, चौंतीस हज़ार छः सौ बयासी रुपये पर, तो ये जो पाँच सौ पचासी का प्रीमियम है ना वो जीरो हो जाएगा। ऐसा आपको लगता है? बिल्कुल नहीं जीरो होगा, जीरो ये सब होगा, जीरो ओटीएम और एटीएम वाले होंगे। इसका जो प्रीमियम है पाँच सौ पचासी रुपये से घट करके पाँच सौ अट्ठारह रुपये पर एक्सपायर होगा, लेकिन ये जीरो नहीं होगा। जीरो होने के ये सब की ये सब का टाइम है, ठीक है। तो हमारा व्यू है बेरिश, तो हम क्या करेंगे, हम मान लीजिए कि पैंतीस हज़ार दो सौ का जो पुट है उसको कर लेंगे बाई, ठीक है, ये हमारी स्ट्रेटजी होगी। प्लस अब हम बाई करेंगे बाई करते हैं कब पुट को, जब डाउन साइड का व्यू जाता है, और कॉल सेल कब करते हैं, जब हमारा डाउन साइड का व्यू जाएगा। तो सिंपली हम एक तरह से कॉल भी सेल करेंगे, व्यू में कोई चेंज नहीं होगा। हम एटीएम का, ये जो एटीएम देख रहे हो, एटीएम का हम कॉल कर देंगे सेल। तो यहाँ से हम कर देंगे 34,800 का जो कॉल होगा वो कर देंगे सेल, ठीक है, सेल कर देंगे। और एक जो दूर का स्ट्राइक प्राइस है, पैंतीस हज़ार सात सौ हो गया, फिर कुछ और हो गया, उसको हम कर लेंगे एक कॉल को बाई कर लेंगे for hedging purpose, only for margin को कम करने के लिए कॉल बाई कर लेंगे एक फार ओटीएम का। अब बोलोगे फॉर ओटीएम का सर मेरे में आपको ब्रोकर अलाउ नहीं करता है, भाई साहब एंजल ब्रोकिंग में अकाउंट ओपन करो, डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दे रखा है, फ्री में अकाउंट भी ओपन हो जाएगा, दूर का ओटीएम बाई भी कर लोगे, कोई रिस्ट्रिक्शन भी नहीं लगेगा। मेरा option selling, option hedging, technical analysis सब कोर्स भी फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएगा, काफ़ी ज़्यादा फायदे हो जाएंगे आपके, ठीक है। तो इस तरह से आप कर लोगे। अब देखो इसमें होता क्या है, अब बेरिश व्यू है तो देखो मार्केट नीचे जाएगा ना तो काफ़ी तेज़ी से बाइंग वाले में प्रॉफिट होता है, समझ जाओ। मार्केट अगर बड़ा सा मूवमेंट दे दिया तो Option buying में बहुत लंबा प्रॉफिट होता है, लेकिन अगर साइडवेज हो जाता है तो लॉस हो जाता है भाई साहब। तो साइडवेज अगर हो जाता है तो ये कॉल संभाल लेगा, थीटा काफ़ी अच्छा खासा मिलेगा। और अगर नीचे भी जाएगा ना तो ये कॉल वाला का भी प्राइस घटेगा। कॉल सेलिंग कब करते हैं, जब नीचे का भी होता है, तो कॉल सेल करेंगे तो उसमें भी प्रॉफिट, पुट बाई किया है उसमें भी प्रॉफिट, थीटा डीके अगर होता है इसमें भी प्रॉफिट। अब मेरी ये बात बताओ, आपने जो पुट बाई किया है ना, पुट जो बाई किया उसमें 67 क्या है, टाइम की वैल्यू है 67 है, और जो पुट कॉल सेल किया है उसका तीन सौ रुपये है टोटल टाइम की वैल्यू। अब थीटा डीके बताओ किसमें ज़्यादा होगा, दोनों को चार दिनों में जीरो होना है, दोनों को चार दिनों में जीरो होना है, तो तीन सौ रुपये वाला जल्दी फास्टली डीके होगा तब ना जीरो होगा। एक दिन में देखो सडनली कोई जीरो नहीं होता, सब सिस्टम में ही जीरो होंगे। जिसका टाइम वैल्यू जितना ज़्यादा होगा उसमें उतना ही फास्ट थीटा डीके होता है, ये चीज़ नोट कर लो आप। तो अब इसमें सिक्सटी अब थीटा डीके होगा, ये जो पाँच सौ अट्ठारह रुपये का प्रीमियम है वो हो सकता है आपको पाँच सौ का देखे, बीस रुपये थीटा डीके हो जाए। बट ऐसा तो है नहीं कि केवल पुट वाले में होगा डीके, कॉल वाले में बच जाएगा। भाई साहब कॉल वाले में तीन सौ का प्रीमियम सेल कर दिया है, तो बीस का अगर इसमें डीके हो रहा है ना आपका पुट बाइंग वाले में, तो कहीं ना कहीं कॉल सेलिंग वाले में भी आपको चालीस रुपये का डीके मिल जाएगा। तो ओवरऑल कहीं ना कहीं आप डीके से एटलीस्ट प्रॉफिट में रहोगे, प्लस में रहोगे, माइनस में तो कम से कम नहीं जाने वाले हो, इतना तो आप समझो। Option buying की बात कर रहा हूँ, ये कब की बात है, जब आप सेम लॉट में काम कर रहे हो। देखो मैं इंट्रा डे के लिए बता रहा हूँ, काफ़ी ज़्यादा दूर है, अगर आपको पोजिशनल करना है तो मैं उसके लिए बता दूंगा अभी लास्ट में। पोजिशनल करने के लिए आपको इतना ज़्यादा दूर हेज करना जरूरी नहीं है, क्योंकि इतना ज़्यादा दूर हेज करोगे तो अगर मार्केट आपके अगेंस्ट गैप अप या गैप डाउन ओपन खोल जाता है ना तो प्रॉब्लम हो जाती है, बड़े लॉस आपको देखना पड़ सकता है। तो अगर आप पोजिशनल कर रहे हो ना तो इतना ज़्यादा दूर हेज मत करना कभी भी। पोजिशनल कर रहे हो तो मान लो कि आप सेल कर रहे हो, ये सेल कर रहे हो, आपका व्यू काफ़ी सही है कि हाँ आपको होगा ही होगा, तो उससे 200-400 पॉइंट आप दूर हेज कर लो कॉल सेलिंग वाले में, ठीक है, और उसके डबल सेल कर लो, मतलब प्रॉपर हेजिंग में करो, इतना ज़्यादा दूर हेज मत करना। मैं पहले बता दे रहा हूँ डिलीवरी के लिए, पोजिशनल के लिए, क्योंकि मान लो मार्केट आपके अगेंस्ट भी खुल सकता है, गैप अप गैप डाउन, तो उस कंडीशन में आपको लॉस दिख सकता है बड़ा सा सेलिंग वाले में। तो इसलिए मैं बता रहा हूँ कि ऐसी गलती आप पोजिशन मत करना। और मोस्टली लोग Option buying इंट्राडे में काफ़ी ज़्यादा लोग करते हैं, तो मैं उसके हिसाब से बता रहा हूँ। तो अगर आप ऑप्शन से Option buying अगर आप पोजिशनल में करना चाहते हो ये स्ट्रेटजी लगाकर, तो काफ़ी पासेस करना, जैसे ये सेल करो तो इसको बाई कर लेना, ये चलेगा, क्योंकि काफ़ी काफ़ी पास हेज करोगे ना तो थीटा डीके से भी आप बच जाओगे, और कहीं ना कहीं आपके अगर अगेंस्ट मार्केट ओपन होता है तो कहीं ना कहीं आपको उससे भी ज़्यादा लॉस देखने को नहीं मिलेगा, आपको एक रिस्क के हिसाब से ही लॉस देखने को मिलेगा। बट अगर आप पास हेज करोगे ना, ज़्यादा पास हेज करोगे तो आपको सेलिंग वाली क्वांटिटी बड़ी रखनी पड़ेगी। मतलब एक पुट अगर आप मान लो कि दो लॉट में बाई कर रहे हो तो सेलिंग वाली आप चार लॉट में कर लेना, चार लॉट में सेल कर लेना, और काफ़ी पास हेज करना, मैं पहले बता दे रहा हूँ पोजिशनल के लिए पास ही हेज करना, दूर हेज करना जरूरी नहीं है। दूर हेज करोगे तो प्रॉब्लम हो जाएगी, क्योंकि आपको सब कुछ मार्केट का पता होना चाहिए। इसलिए मैंने बोला कि वीडियो को लास्ट से देखना। तो इस तरीके से करके आप क्या करेंगे, आप थीटा डीके को अपने फेवर में कर ले रहे हो। अब देखो मेरी बात समझो, अब लोग बोलेंगे मार्जिन, यार समझो मेरी बात, आप 500 से 600 का प्रीमियम अगर आप करोगे ना, 500 से 600 का प्रीमियम करोगे बाई, दो लॉट में करोगे तो कितना लगेगा आपको, अप्रोक्स आपको पंद्रह बीस हज़ार रुपये का समथिंग लगेंगे। तो देखो जी, अगर आप नेकेड Option buying करोगे, कैसे भी कर लो, थीटा डीके नहीं रुकने वाला है। थीटा डीके से आप लॉस लेने के लिए तैयार रहना, कितना भी इन द मनी कर लो, उसमें कुछ ना कुछ टाइम की वैल्यू होती है। अगर मार्केट साइड होगा तो कुछ ना कुछ आपको थीटा डीके से लॉस होगा। बट अगर आप थोड़ा सा कैपिटल लगा सकते हो, आप Option buying मत करो ना, दस लॉट में बाइंग करने की क्या ज़रूरत है, दस लॉट में बाइंग मत करो, अब दो तीन लॉट में ही बाइंग करो विथ सेलिंग के साथ, हेजिंग के साथ, तो कहीं ना कहीं आपका मार्जिन भी कम लगेगा। सेलिंग में अब लोग बोलते हो डेढ़ लाख लगेगा, डेढ़ लाख नहीं देने की जरूरत है भाई, मार्जिन हेज कर लो, काफ़ी सही रहेगा। और मैं बता दे रहा हूँ, अगर आप लोगों को और भी थीटा डीके को अपने फेवर में स्ट्रांगली लेना है, क्या लेना है, स्ट्रांगली लेना है, तो समझो मेरी बात, इंट्राडे के लिए और ईजी कर देता हूँ मैं। पुट बाई अगर कर रहे हो आप, कितने लॉट में बाई कर रहे हो, मान लो दो लॉट में बाई कर रहे हो ना, जो कॉल सेल कर रहे हो उसको आप तीन लॉट में सेल करो, चार लॉट में सेल करो, अपने कैपिटल के हिसाब से, ठीक है, अपने कैपिटल के हिसाब से आप क्या करो, बाइंग वाले से ज़्यादा सेलिंग करो विथ हेजिंग। तो इससे क्या होगा, इससे देखो मार्केट आपका व्यू, अगर भाई साहब नीचे मार्केट जाएगा ना, कॉल सेलिंग वाले में हंड्रेड परसेंट प्रॉफिट होना है, पुट बाइंग वाले में भी प्रॉफिट होना है। मैं बात कर रहा हूँ थीटा डीके से लोगों की डर लगता है, तो थीटा डीके आपको अपने फेवर में कर लो ना, आप अब अपने फेवर में कर लो। अब ये समझ जाओ, ये जो ऑप्शन ऐसे अगर आप मिक्स करके काम करोगे तो आपको काफ़ी फास्ट प्रॉफिट होता है, ठीक है, काफ़ी अच्छा प्रॉफिट, काफ़ी बड़ा प्रॉफिट। क्योंकि ऑप्शन सेलिंग में देखो, ऑप्शन सेलिंग का मैक्स प्रॉफिट इतना ही है, तीन सौ का ही मैक्स प्रॉफिट है। अगर मार्केट कितना भी गिर जाए ना, अगर आप मान लो कि कॉल सेल कर रहा हूँ मैं, कितना भी मार्केट गिर जाए, दस हज़ार पॉइंट भी गिर जाएगा तो ये तीन सौ पॉइंट का ही मैक्सिमम प्रॉफिट है। लेकिन अगर वहीं आप पुट बाई कर लो, मान लो छः सौ रुपये का पुट बाई कर रहे हो ना, तो ये सेम डे क्या हो सकता है, ये सेम डे हो सकता है अगर मार्केट बहुत ज़्यादा मूवमेंट दे देगा तो ये छः सौ वाला या फिर चार सौ वाला प्रीमियम आठ सौ भी हो जाएगा, चार सौ वाला प्रीमियम आपका आठ सौ हो सकता है, आठ सौ का एक हज़ार भी हो सकता है। ये मार्केट के ऊपर डिपेंड करता है कितना बड़ा प्रॉफिट आपको देगा।
ठीक है। क्योंकि जैसे जैसे मार्केट जैसे जैसे मार्केट आपके फेवर में जाता जाएगा ना, वैसे वैसे इसका जो आपने बाइंग किया रहेगा उसका डेल्टा इंक्रीज होगा और डेल्टा बढ़ेगा तो मतलब प्रॉफिट और फास्टली मार्केट में आपको देगा, ठीक है। थोड़ा सा ये कॉम्प्लिकेट आपको लग रहा होगा डेल्टा आईवी टाइम वैल्यू, इसके लिए मैंने पूरा का पूरा सीरीज बना रखा है, प्लेलिस्ट बना रखा है, जैसे ऑप्शन सिंप्लीफाइड कोर्स नाम से हमने लॉन्च करके रखा है प्ले स्टोर पर, ठीक है। उसको आप लोग देख लेना, ये वाली प्लेलिस्ट है, इसको अगर आप देख लोगे तो पूरा इसमें हमने प्रैक्टिकली एक्सप्लेन करके रखा है। क्योंकि देखो जब भी आप ऑप्शन के बारे में बात करते हैं ना, तो ऑप्शन के बारे में जब तक आपको पूरी जानकारी नहीं है तब तक ये समझो कि आप प्रॉपर वे में काम नहीं कर सकते। तो मुझे उम्मीद है कि आज आपने कुछ ना कुछ सीखा होगा, और ये मैं कोई थ्योरी आपको नहीं बता रहा हूँ, इस पर मैंने खुद भी काफ़ी ट्रेड्स लिए हैं, उसके बाद ही मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है। तो इस वीडियो को अगर अच्छा लगा हो तो लाइक कर देना, चैनल पर अगर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में।